नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Times News और मैं हूँ आपके साथ कंचन।
अयोध्या धाम में श्री राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी है। यहाँ भगवान के ननिहाल छत्तीसगढ़ में भी इसके लिए उत्सव सा माहौल है। आज बालोद जिले के गुंडरदेही में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री श्री विष्णु देव साय एवं विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने भी हिस्सा लिया। मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष ने इस अवसर पर श्रद्धालुओं को रामचरितमानस का वितरण भी किया। आज यहाँ तुलसी मानस प्रतिष्ठान द्वारा 3000 मानस ग्रंथों का वितरण किया। इसके पूर्व अड़तालीस हजार ग्रंथों का वितरण हो चुका है। मुख्यमंत्री श्री साय ने कहा, कांकेर सांसद श्री मोहन मंडावी ने इस संबंध में निश्चय किया था कि इक्यावन हजार मानस प्रति बांटकर लोगों के समक्ष श्री राम का आदर्श अधिकाधिक संख्या में प्रसारित करेंगे। आज गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड records की टीम ने वितरण के पश्चात इसे golden book of world record में दर्ज किया। गुंडरदेही में रामचरित मानस को पूरी प्रतिष्ठा के साथ लाल कपड़े में बांधकर श्रद्धालुओं को सौंपा गया। श्रद्धालुओं ने इसे सिर माथे लिया। लगभग तीन हजार लोगों ने मानस को सिर माथे रखकर श्री राम के जय जयकार के नारे लगाए और पूरा माहौल राममय हो गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री श्री विष्णु देव साय ने श्री राम की जयकार के साथ अपने संबोधन की शुरुआत की। उन्होंने कहा कि मैं कांकेर सांसद श्री मोहन मंडावी को रामायणी सांसद कहूंगा, उन्हें हीरो कहूंगा। उन्होंने मानस वितरण को लेकर बहुत अच्छा काम किया है। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार बालोद आया, आपकी आत्मीयता के लिए आपका स्वागत करता हूं। आज यहां एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए से अधिक राशि का लोकार्पण भूमि पूजन किया। श्री मंडावी 2002 से मानस वितरण का कार्य कर रहे हैं। आज उन्होंने 3000 प्रतियां वितरण कर इक्यावन हजार मानस वितरित करने का लक्ष्य पूरा कर लिया है। इससे पहले वे अड़तालीस हजार मानस वितरित कर चुके हैं। इसे गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि श्री मंडावी ने अपना ही नहीं छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया है। उन्होंने इक्यावन हजार परिवारों में मानस पहुंचाने का कार्य किया। साथ ही हर घर तुलसी चौरा हो, इसके लिए भी उन्होंने लोगों को प्रोत्साहित किया। ये बहुत अच्छा काम है। रामचरित मानस के वितरण से बेहतर समाज के निर्माण की दिशा तय होती है। इस महती कार्य के लिए श्री मंडावी को बधाई देता हूँ। ये कार्य ऐसे शुभ समय में हो रहा है जब 22 तारीख को अयोध्या धाम में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। चारों ओर उत्सव का माहौल है। मकर संक्रांति से 22 जनवरी तक ये कार्य ऐसे शुभ समय में हो रहा है जब 22 तारीख को अयोध्या धाम में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। चारों ओर उत्सव का माहौल है। मकर संक्रांति से 22 जनवरी तक मंदिरों में साफ सफाई का काम हम लोग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारा सौभाग्य है कि छत्तीसगढ़ श्री राम का ननिहाल है। हमने अयोध्या सुगंधित चावल भेजा है। हमारे डॉक्टर भी अयोध्या गए हैं ताकि श्रद्धालुओं की सेवा कर सकें। छत्तीसगढ़ में बहुत गहरी खुशी है इस अवसर को लेकर। हमारी सरकार मोदी की गारंटी को पूरा करने कृत संकल्पित है। मुझे ये बताते हुए हर्ष हो रहा है कि हमने सरकार बनते ही 18 लाख से अधिक आवास स्वीकृत किए हैं।
सरकार बनने के अगले दिन ही हमने ये कार्य कर दिया। दो साल का बोनस भी हमने किसानों को दिया है। पीएससी 2021 में आई शिकायतों की जांच भी सीबीआई करेगी। 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान हम खरीद रहे हैं। इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल हम धान खरीद रहे हैं। महतारी वंदन योजना के अंतर्गत महिलाओं के खाते में शीघ्र ही राशि आंतरित की जाएगी। हम सभी मानस मंडलियों को सम्मानित करने का काम भी कर रहे हैं।